हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को। Very good morning to all of you. दिन की शुरुआत करेंगे 22 OCTOBER 2024 के करंट अफेयर के साथ। करंट अफेयर की पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो में सबसे पहले कल के क्वेश्चन की बात करेंगे। कल मैंने आपसे कंप्यूटर से एक क्वेश्चन पूछा था। मेरा सवाल यह था कि इनमें से ये मॉनिटर का कौन सा प्रकार है जो कि बाजार में लो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन के लिए लॉन्च किया गया था। मैंने आपको यह भी बताया था, वैसे तो हर मॉनिटर जब दूसरा उसे रिप्लेस करता है तो पहले वाले से बेहतर टेक्नोलॉजी के साथ आता है, बेहतर विजिबिलिटी के साथ आता है, लेकिन इनमें से एक ऐसा मॉनिटर है जो कि इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन लो के लिए जाना जाता है। तो ये है कौन सा? एलईडी। और मुझे देखकर खुशी हुई कि मैक्सिमम लोगों ने सही आंसर किया है। वैसे यहाँ पर आपको बता दूं, सबसे पहले और सटीक आंसर सुशील राजूवर ने किया हुआ है। उसके बाद जो आंसर सही है वो है राजा सूर्यवंशी का, और उसके बाद आदर्श पटेल। ये टॉप थ्री स्टूडेंट है जिनके आंसर बिल्कुल सही हैं। बीच में दो ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने इनसे पहले भी आंसर किए हैं लेकिन उनके आंसर गलत हो गए हैं। जैसे कि एक है गब्बर शेर, इनकी इस नाम से आईडी बनी हुई है, और एक स्टूडेंट है जिनका नाम है भौग-, सौभाग्यवती नायक। तो इन दोनों ने आंसर किया है एलसीडी। बाकी और भी स्टूडेंट आपको अब बता देता हूं, थोड़ा सा ध्यान दीजिए यहाँ पर अंतर क्या है। देखिए, सीआरटी इन सब में सबसे पहले मॉनिटर आए थे जिसको बोलते हैं कैथोड रे ट्यूब। सीआरटी के बाद ये वो वाले मॉनिटर होते थे जो कि टीवी जैसे आपको दिखाई देते थे ना, पीछे इस तरीके से निकले होते थे ऐसे करके, ये सीआरटी मॉनिटर होते थे। उसके बाद एलसीडी आए। एलसीडी जिसको बोलते हैं लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ये पूरा फ्लैट ऐसे टीवी की तरह आए थे, ठीक है। और इनकी खास बात ये होती थी कि इसमें जो स्क्रीन है, स्क्रीन डिस्प्ले में जो दो फिल्म होती है उनके बीच में एक तरीके का लिक्विड पदार्थ होता है, जिसकी वजह से जो इसकी विजिबिलिटी थी वो सीआरटी से कहीं ज्यादा बेहतर हो गई। इवन आप इनको दबा कर भी देखोगे ना इनकी स्क्रीन, तो आपको ऐसा फील होगा कि अंदर कोई द्रव्य है। इसके बाद मार्केट में एलईडी, जिनको बोला जाता है लाइट एमिटिंग डायोड, और बेसिकली इनके नाम से ही आपको समझ आ जाना चाहिए लाइट एमिटिंग डायोड मतलब ये लेजर लाइट पर बेस्ड थे। और इनकी खास बात यही है कि ये इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम कंज्यूम करते थे। तो इस वजह से ये एलसीडी से पहली चीज तो क्वालिटी में भी बेहतर थे, दूसरी चीज बिजली की खपत भी कम होती थी। मतलब अभी तक जितनी बिजली की खपत होती थी उसका केवल 40% में ही एलईडी काम करते थे। लेकिन आज की डेट में टीएफटी चल रहे हैं जिसको बोलते हैं थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। ये सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है और इनकी खास बात यह है कि ये थोड़े से कर्व होते हैं इस तरीके से, मतलब आप कमरे में कहीं पर भी बैठे हैं हर जगह से आपको प्रॉपर विजिबिलिटी रहेगी। और नाम ही है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, सबसे ज्यादा स्लीक होते हैं और एलईडी वाली टेक्नोलॉजी पर ही ये बेस्ड है, मतलब लो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं। तो सही आंसर है एलईडी, जिन्होंने एलईडी आंसर किया था।
एग्जाम इंजन एप्लीकेशन पे आप मेरे बैचेस को फॉलो कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस, इस किताब को आप अमेजॉन से ऑर्डर करके Static GK के लिए आज ही अपने घर मंगा सकते हैं। ये किताब का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये किताब लॉन्च्ड है, जिस भाषा में आप चाहें इसे मंगा सकते हैं। इस किताब के अंदर इक्यासी टॉपिक मैंने Static GK के कवर किए हैं, शायद ही कोई टॉपिक छूटा हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। अपार्ट फ्रॉम दिस इक्कीस सौ से ज्यादा previous year question Static GK के, जो कि टीसीएस पैटर्न पर आधारित हैं, वो भी इस किताब में दिए गए हैं सॉल्यूशन के साथ। तो अगर Static GK के लिए आपको हर एक एग्जाम की तैयारी करनी है तो ये किताब आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। एनटीपीसी बैच का भी डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, 45% ऑफ चल रहा है, तो आप इसे भी अवेल कर सकते हैं और पूरा सिलेबस RRB NTPC की वैकेंसीज के लिए कवर कर सकते हैं। इस बैच के अंदर 350 घंटे से ज़्यादा की क्लासेज हैं, पूरा जीएस जीके कवर्ड है, जनरल साइंस अलग से कवर है, रीजनिंग और मैथ्स ये सारा कुछ एनटीपीसी के आधार पर कवर है। शुरू करते हैं करंट अफेयर। ये कौन सा राज्य है जहां पर वेदांता ग्रुप कंपनी के द्वारा एक लाख करोड़ का निवेश किया जाएगा? और ये जो निवेश किया जाएगा ये ऑयल, गैस और जिंक के उत्पादन को बढ़ाने के लिए किया जाएगा। तो वेदांता ग्रुप एक काफी बड़ी कंपनी है और इन्होंने फैसला लिया है कि ये राजस्थान के अंदर अपने नए प्लांट्स स्थापित करेंगे, जहां पर ऑयल और गैसेस की जो मात्रा है उसको पहले से कहीं ज्यादा बढ़ाया जाएगा और साथ में जिंक के उत्पादन में भी तेजी लाई जाएगी। अभी तक जो वेदांता ग्रुप की कंपनी है जिसको बोलते हैं हिंदुस्तान जिंक, ये जितना कि ये जिंक उत्पादन कर रहे हैं उसको बढ़ाकर ये 1.2 मिलियन टन प्रतिवर्ष ये करना चाहते हैं। इतना ही नहीं, अभी तक ये हर साल 800 टन चांदी का उत्पादन करते हैं, जिसको बढ़ाकर ये 2000 टन चांदी करना चाहते हैं पर एनम। तो इस तरीके से ये जिन भी मिनरल्स का उत्पादन कर रहे हैं उसको लगभग डबल करना चाहते हैं। इतना ही नहीं, अभी तक ये जितना तेल का उत्पादन करते हैं उसको बढ़ाकर तीन लाख बैरल पर डे ये कर देंगे। तो ये टारगेट लेकर चल रही है वेदांता ग्रुप, जिसके लिए एक करा-, एक लाख करोड़ का ये निवेश करेंगे। वेदांता ग्रुप काफी पुरानी कंपनी है, 1979 में इसकी स्थापना करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और वेदांता के सीईओ हैं सुनील दुग्गल। कौन है? सुनील दुग्गल। बाकी अगर राजस्थान की बात करें तो अभी चार महीने पहले ही विधानसभा के इलेक्शन थे। राजस्थान में इस बार बीजेपी की सरकार आ गई, इससे पहले कांग्रेस की सरकार थी, अशोक गहलोत की थी। जब बीजेपी की सरकार आई है तो इस टाइम पे मुख्यमंत्री हैं यहाँ के भजन लाल शर्मा और यहाँ के गवर्नर हैं हरिबाबू कृष्णराव बागदे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा आरसीएस उड़ान योजना के अंतर्गत कितने नए एयरपोर्ट्स का उद्घाटन किया गया है? आरसीएस उड़ान जिसको बोलते हैं रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम, उड़े देश का आम नागरिक, ये इसका पूरा फुल फॉर्म है।
और इस योजना की शुरुआत साल 2017 में पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा करी गई थी। इस योजना का मेन उद्देश्य है कि भारत के जो छोटे शहर हैं उनको आपस में कनेक्ट करना हवाई माध्यम से, मतलब फ्लाइट्स के थ्रू कनेक्ट करना। और ऑब्वियस सी बात है, यह तब हो पाएगा जब छोटे शहरों में भी एयरपोर्ट्स की स्थापना करी जाए। तो अभी फिलहाल में ही तीन नए एयरपोर्ट्स का उद्घाटन किया गया है एक साथ। अब ये तीन एयरपोर्ट कौन-कौन से हैं? तो एक तो है आपका छत्तीसगढ़ में, जिसका नाम है अंबिकापुर। क्या नाम है? अंबिकापुर। तो अब से अंबिकापुर में नया एयरपोर्ट खोल दिया गया है और बहुत ही जल्द यहाँ पर फ्लाइट्स भी स्टार्ट हो जाएंगी। दूसरा जो एयरपोर्ट है वो उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में इंस्टॉल किया गया है, यहाँ की भी फ्लाइट जल्दी स्टार्ट हो जाएंगी। और तीसरा जो है ये एमपी के रीवा में इनॉग्रेट किया गया है। तो अब एमपी का रीवा, उत्तर प्रदेश का सहारनपुर और छत्तीसगढ़ का अंबिकापुर, ये तीनों एयरपोर्ट्स बहुत ही जल्द फंक्शनल हो जाएंगे। इनॉग्रेशन इनका पूरा हो चुका है। और ये जो योजना है इसको जब पहली बार लॉन्च किया गया था 2017 में आरसीएस उड़ान, तो आपको पता है जब पहली फ्लाइट चली थी वो कहाँ से चली थी? पहली फ्लाइट शिमला से दिल्ली तक कनेक्ट करी गई थी, ठीक है। तो इनॉग्रेशन इसका शिमला में किया गया था। इंडियन आर्मी की एक कौन सी कॉप्स है जिसके द्वारा हाल ही में एक एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई है जिसका नाम है स्वावलंबन शक्ति। तो स्वावलंबन शक्ति नाम की मिलिट्री एक्सरसाइज सुदर्शन चक्र कॉप्स के द्वारा कंडक्ट करी गई है। और इस एक्सरसाइज में करीब 1800 से ज़्यादा आर्मी पर्सनल्स ने हिस्सा लिया, 50 स्पेशलिस्ट व्हीकल थे और 210 आर्मर्ड व्हीकल थे। और इन सब को लेकर ये जो पर्टिकुलर एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई है इसका मेन उद्देश्य है कि एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजीज का यूज करते हुए अगर दुश्मन ड्रोन से अटैक कर रहा है तो किस करी, किस तरीके से उसको न्यूट्रलाइज किया जाएगा। और साथ में फील्ड रेंज पर इसकी एक्सरसाइज करी गई है। जो ये वेन्यू था इसका, ये झांसी के पास एक फील्ड रेंज पड़ती है जिसको बोलते हैं बबीना फील्ड फायरिंग रेंज, वहीं पर यह पूरी एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई है। अभी कुछ टाइम पहले ही एक एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई है, कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था, जिसका नाम है सागर कवच। क्या नाम है? सागर कवच। ये किसने कंडक्ट करी है? तो याद रहे इंडियन कोस्ट गार्ड ने सागर कवच कंडक्ट करी है गुजरात और दमन दीव के कोस्टल एरिया पर। के नए प्रेसिडेंट के रूप में किसने पदभार संभाला है? यहाँ पर आईसीसी का मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल नहीं है, बल्कि यहाँ पर इसका मतलब है इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स। ये एक ऐसा संस्थान है जिसकी स्थापना सन 1925 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता। और पूरे भारत में व्यापार को बढ़ावा देने के लिए जो मानक बनाए जाते हैं वो इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ही द्वारा बनाए जाते हैं। तो इसके नए प्रेसिडेंट के रूप में हाल ही में अपॉइंट किए गए हैं अभ्युदय जिंदल। कौन है? अभ्युदय जिंदल। और ये कौन है? तो जो जिंदल ग्रुप है ना, जिंदल ग्रुप के अंदर जिंदल स्टेनलेस स्टील के सीईओ हैं इस टाइम पर अभ्युदय जिंदल। तो अब से आईसीसी के प्रेसिडेंट ये होंगे और इनको पदभार दिया गया है पीयूष गोयल के द्वारा, जो कि कॉमर्स मिनिस्टर हैं। और भारत सरकार का मेन उद्देश्य ये है, इस पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस के दौरान भारत सरकार ने ये क्लियर किया है कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत सरकार चाहती है कि भारत 35 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हो। आज की डेट में हम करीब 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है। दो और अपॉइंटमेंट ध्यान रखिए, जो पार्थिव विक्रम नेओतिया हैं, ये वाइस प्रेसिडेंट के रूप में अपॉइंट किए गए हैं आईसीसी के, और बृजभूषण अग्रवाल जो हैं ये सीनियर वीपी के रूप में अपॉइंट किए गए हैं, मतलब सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के। तो ये तीन क्वेश्चन हैं एक तरीके से, एक क्वेश्चन इसको मत समझिएगा। ये कौन से दो देश हैं जिन्होंने आपस में मिलकर एक मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट करी है, जो कि दरअसल नेवल एक्सरसाइज है, इसका नाम है नसीम अल बहर। तो ये एक तरीके का Static GK का भी क्वेश्चन है, आपको हमेशा ये पता होना चाहिए कि जैसे कुछ एक्सरसाइज हैं जो कि पर्टिकुलर दो ही देशों के बीच में कंडक्ट होती हैं, उसमें कोई भी तीसरे देश का काम नहीं होता है। तो नसीम अल बहर एक ऐसी एक्सरसाइज है जो कि हमेशा से भारत और ओमान के बीच में कंडक्ट होती हुई आई है। ये एक्सरसाइज सन उन्नीस सौ तिरानवे में पहली बार कंडक्ट करी गई थी, उसके बाद से हर साल ये कंडक्ट करी जाती है। और भारत और ओमान के बीच में जो एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई है, इसमें भारत की तरफ से आईएनएस त्रिकंद ने हिस्सा लिया है। किसने? आईएनएस त्रिकंद। और ओमान की रॉयल नेवी। इस बार इसका वेन्यू था गोवा। कहां पर? गोवा में इसे कंडक्ट किया गया। बेसिकली ये दो फेज में कंडक्ट करी गई है, एक तो ये कोस्ट फेज में जिसको हार्बर फेज भी बोला जाता है, और दूसरा जिसको सी फेज बोलते हैं। मतलब आधी मिलिट्री एक्सरसाइज कोस्टल एरिया पर कंडक्ट करी गई है और आधी आपके समुद्र के बीच में कंडक्ट करी जाती है। ओमान की कैपिटल है मस्कट और यहाँ के सुल्तान हैं हैतम बिन तारिक। क्या नाम है? हैतम बिन तारिक। कतर की कैपिटल है दोहा, सऊदी अरेबिया की कैपिटल है रियाद एंड यूएई की कैपिटल है अबू धाबी। ध्यान रहे, अभी हाल ही में एक रिपोर्ट पेश करी गई थी जिससे पता लगा है यूएई की कैपिटल अबू धाबी इस टाइम पर दुनिया का वेल्दीएस्ट सिटी है, मतलब सबसे ज्यादा पैसे वाला शहर है। हाल ही में इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इंडोनेशिया में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन इस साल के शुरुआत में हुए थे फरवरी में, और तभी ये चुने गए थे। करीब 60% वोट से इन्हें बहुमत मिला है, जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं। इनका नाम है प्रबोवो सुबियांतो। क्या नाम है? प्रबोवो सुबियांतो। और इससे पहले ये इंडोनेशिया के अंदर स्पेशल फोर्सेस के कमांडर भी रह चुके हैं। बाद में इन्होंने फैसला लिया रिटायरमेंट के बाद कि ये पॉलिटिक्स ज्वाइन करेंगे और अब इंडोनेशिया की जनता ने इनको चुना है। तो जोको विडोडो अब रिटायर हो गए हैं, ये पहले राष्ट्रपति थे, पहले का मतलब इनसे पहले की बात हो रही है, और अब प्रबोवो सुबियांतो इनकी जगह ले रहे हैं। प्रबोवो सुबियांतो इंडोनेशिया के आठवें राष्ट्रपति हैं।
एक और इंपॉर्टेंट बात है, प्रबोवो सुबियांतो एक ऐसे राष्ट्रपति हैं जिन्होंने सबसे बड़ा कैबिनेट आज तक का स्थापित किया है। इससे पहले अगर जोको विडोडो की बात करी जाए तो उनके कैबिनेट में करीब करीब आप ये मान लीजिए कि चौंतीस से पैंतीस मंत्री थे, लेकिन दूसरी तरफ प्रबोवो ने 109 मिनिस्टर्स के साथ शपथ ली हुई है, जो कि मतलब बहुत ज्यादा है नंबर अगर देखा जाए तो 35 से कहीं ज्यादा है, तीन गुने से भी ज्यादा है। हाल ही में अलमाती में पहली बार किसने एटीपी 250 टाइटल अपने नाम कर लिया है? तो ये डबल्स टीम है और भारत की ही है। तो इस डबल टीम में कौन-कौन है? एक तो है ऋत्विक बोलीपल्ली और दूसरे हैं अर्जुन खाड़े। इन दोनों ने मिलकर एटीपी 250 टाइटल अपने नाम कर लिया है और पहली बार ये इनका एटीपी 250 टाइटल है। अलमाटी कहाँ पर है जिसको आयोजित किया गया, जहां पर ये अलमाटी पड़ता है कजाकिस्तान में। कहां पर? कजाकिस्तान में। और फाइनल में इन्होंने जिनको हराया है, एक खिलाड़ी हैं तुनीशिया के जिनका नाम है इस्कंदर मंसूरी, और उन्हीं के साथ खेल रहे थे उनकी टीम में कोलंबिया के खिलाड़ी जिनका नाम है निकोलस बेरियोंतस। तो निकोलस बेरियोंतस काफी फेमस खिलाड़ी हैं, तो उन दोनों की टीम को अर्जुन खाड़े और ऋतिक बोलीपल्ली दोनों ने हराया। ये कौन सा देश है जिसके लिए भारत ने जो प्लांटेशन कम्युनिटी है इनकी, उनको शिक्षा देने के लिए जो बजट था उसको डबल कर दिया है? देखिए है क्या, ये देश है श्रीलंका, ठीक है, और श्रीलंका में ऐसा समुदाय जो कि पौधों के ऊपर निर्भर है, मतलब पौधारोपण करके या फिर पौधों से ही कुछ खेती वगैरह करके उन पर अपना जीवन यापन करते हैं। तो ऐसी कम्युनिटी को सपोर्ट करने के लिए श्रीलंका और भारत के बीच में पहले से ही पैक्ट साइन था। भारत सरकार लगातार श्रीलंका को मदद देती रही है पिछले कई सालों से, इवन डिकेड्स से आप समझ लीजिए दसियों साल हो गए हैं। लेकिन इस बार इसका बजट बढ़ाया गया। श्रीलंका में अभी हाल ही में गवर्नमेंट बदली है और श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री भी अभी बने हैं जिनका नाम है हरिनी अमारा सूर्या, और यहाँ के नए राष्ट्रपति भी बने हैं जिनका नाम है अनुरा कुमारा दिसानायके। तो जैसे ही यहाँ पे नई सरकार बनी है, नई सरकार ने भारत सरकार से रिक्वेस्ट करी कि इसमें जो बजट है उसको बढ़ा दिया जाए, तो भारत सरकार ने इसको बढ़ाकर अब कर दिया है 172 मिलियन इंडियन रुपीस, जो कि श्रीलंकन रुपीस में अगर देखा जाए तो करीब 600 मिलियन श्रीलंकन रुपीस होता है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, बीइंग अ गुड नेबर, और श्रीलंका के अंदर ज्यादातर ऐसी कम्युनिटी तमिल कम्युनिटी है जो कि प्लांटेशन के ऊपर अपना जीवन यापन करती है। तो Indian origin in Tamil communities को बढ़ावा देने के लिए और प्रोटेक्ट करने के लिए भारत सरकार ये मदद देती आई है। श्रीलंका की दो कैपिटल है, जयवर्धने कोट्टे और कोलंबो।
ये कौन से शहर की मेट्रो रेल है जिसने हाल ही में ड्राइवरलेस ट्रेन का फेज सेकेंड का प्रोजेक्ट का ट्रायल स्टार्ट कर दिया है? तो ये है सीएमआरएल, जिसको बोलते हैं चेन्नई मेट्रो रेल कॉरपोरेशन। आपको पता है चेन्नई मेट्रो की स्थापना कब करी गई थी? 2007 में। और चेन्नई मेट्रो ने सेकेंड फ़ेज़ के अपने ट्रायल स्टार्ट कर दिए हैं, जिसमें कि जो मेट्रो होगी वो आने वाले समय में चेन्नई में चलेगी, वो भी ड्राइवरलेस बेसिस, कोई भी ड्राइवर की ज़रूरत इसमें नहीं होगी। एआई पर पूरा बेस्ड होगी ये मेट्रो। और इसके लिए तमिलनाडु सरकार ने इससे पहले ही तिरसठ हज़ार करोड़ से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। तो बहुत ही जल्द इन ट्रायल्स के बाद ही चेन्नई में ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन दौड़ेंगी। और सीएमआरएल जो है ये इस तरीके की टोटल 36 ट्रेनें लाएगी। मतलब ये जो पैसा है ना, तिरसठ हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट, इस पैसे की मदद से 36 ट्रेनें टोटल चलाई जाएँगी। तो पहले ट्रायल एक बार पूरे तरीके से संपन्न हो जाए, उसके बाद लगातार इसका प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। भारत की सबसे हाईटेक मेट्रो है दिल्ली मेट्रो। और अगर बात करी जाए सबसे पुरानी मेट्रो कौन सी है, तो ये है कोलकाता मेट्रो, जिसकी स्टार्टिंग उन्नीस सौ चौरासी में करी गई थी। वर्ल्ड आयोडीन डेफिशिएंसी डे कौन से दिन मनाया जाता है? हिंदी में बोलें तो विश्व आयोडीन अल्पता दिवस। यह दिवस कल के दिन मनाया गया 21 OCTOBER को। इस दिवस को मनाने के पीछे का मेन उद्देश्य यह है कि दुनिया भर में अवेयरनेस फैलाई जाए कि आयोडीन एक गुड हेल्थ के लिए कितना बेहतर होता है। आयोडीन की कमी से गोइत्रे होता है, जिसको हिंदी में घेंगा बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली हर एक देश इस चीज को फॉलो करता है और नमक में प्रॉपर आयोडीन होना चाहिए। ये एक तरीके से दुनिया भर के हर एक देश के अंदर मानक में शामिल है। तो डाइट में आयोडीन की कमी का मतलब यह है कि आप कई सारी बीमारियों से ग्रसित हो सकते हैं। साल 2024 का women's T twenty world cup खत्म हो गया। इस बार का ये टाइटल किसने जीता? इस बार न्यूजीलैंड ने women's T twenty world cup अपने नाम किया है और न्यूजीलैंड ने पहली बार ये टाइटल जीता है, आपको बता दूँ। और कहां पर हुआ है ये इस बार? तो इसका फाइनल दुबई में खेला गया। वैसे अगर बात करी जाए तो इस बार होस्ट कंट्री कौन-कौन से थे? तो दो होस्ट कंट्री थे, एक तो है यूनाइटेड अरब अमीरात और दूसरा बांग्लादेश। मतलब कुछ मैच बांग्लादेश में हुए और कुछ यूएई में। फाइनल जो खेला गया वो यूएई में दुबई में खेला गया। टोटल 10 देशों ने हिस्सा लिया था और 23 मैच हुए हैं। विश्व कप की शुरुआत 3 OCTOBER को हो चुकी थी और फाइनल इसका 20 OCTOBER को खेला गया है। और इस पूरे टूर्नामेंट में अगर बात करें तो player of the match final में जो रही हैं खिलाड़ी, इनका नाम है एमिलिया केर। क्या नाम है? एमिलिया केर, न्यूजीलैंड की खिलाड़ी हैं। प्लेयर ऑफ द मैच भी यही रही हैं, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी एमिलिया केर ही रही हैं और हाईएस्ट विकेट टेकर भी टूर्नामेंट की एमिलिया केर ही रही हैं, जिन्होंने 6 इनिंग्स में 15 विकेट लिए हैं।
और अगर बात करें हाईएस्ट रन स्कोरर कौन नहीं है, तो साउथ अफ्रीका की खिलाड़ी हैं जिनका नाम है लॉरा वोल्वार्ड। और फाइनल में न्यूजीलैंड ने साउथ अफ्रीका को ही हराया है। खैर साउथ अफ्रीका इस साल अगर देखा जाए तो जो men's T twenty world cup Bharat ने जीता है, फाइनल में साउथ अफ्रीका, अब विमेंस टी ट्वेंटी में भी साउथ अफ्रीका को ही हराकर न्यूजीलैंड जीता है। और इतना ही नहीं, 2023 का जो women's T twenty world cup था उसमें भी ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल में साउथ अफ्रीका को ही हराकर जीता था। तो साउथ अफ्रीका के साथ एक तरीके से बोल सकते हो क्रिकेट में बैड लक चल रहा है, चाहे मेंस टीम हो चाहे विमेंस टीम हो। खैर जो टीम इस बार जीती है मतलब न्यूजीलैंड, इनको 2.3 मिलियन डॉलर से प्राइस मनी दिया गया है। और साउथ अफ्रीका जो कि रनर अप रही है, इनको 1.1 मिलियन यूएस डॉलर मिले हैं। इस साइक्लोन का नाम क्या है जो कि बहुत जल्द उड़ीसा और बंगाल के कोस्टल तटों पर आने वाला है? तो कोस्टल एरिया से टकराने वाला है जो साइक्लोन है, ये बे ऑफ बंगाल में स्पॉट किया गया है और बहुत ही जल्द एक से दो दिन के अंदर ये उड़ीसा और बंगाल के कोस्टल एरिया को हिट कर सकता है। इसका नाम है साइक्लोन दाना। क्या नाम है? दाना। और ये जो इसको दाना नाम दिया गया है ना, ये सऊदी अरेबिया ने दिया है। अरबी भाषा में दाना का मतलब क्या होता है? दाना का मतलब होता है उदारता, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि दरअसल ये नाम इसलिए दिया गया है कि जो साइक्लोन है ये थोड़ा सा उग्र हो सकता है। और आईएमडी की रिपोर्ट के आधार पर रेड अलर्ट डिक्लेयर कर दिया गया है उड़ीसा और बंगाल के जो कोस्टल रीजन्स है जहां पर यह साइक्लोन टकरा सकता है, वहां पर लोगों से बस्तियां खाली करा दी गई हैं। रेलवेज के किसी भी एग्जाम के लिए आप मेरी इस किताब को मंगा सकते हैं। ये किताब हम तीनों ने मिलकर कंपाइल करी हुई है। मैंने जीएसजीके का पूरा सेक्शन, काजल मैम ने साइंस का पूरा सेक्शन और अरुण सर जो कि करियर will में पढ़ाते हैं, इन्होंने रीजनिंग का पूरा सेक्शन। तो हम तीनों ने मिलकर ये जो किताब कंपाइल करी है, इसमें 2016 से लेकर 2022 तक के रेलवे के कोई भी एग्जाम हो, चाहे फिर वो एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, जेई हो या टेक्नीशियन या असिस्टेंट लोको पायलट, सबके सॉल्यूशन पेपर आपको दिए हुए हैं। 260 से ज्यादा जो पेपर हैं। इतना ही नहीं, उसको हटाकर करीब 3500 बेस्ट रेलवेज के क्वेश्चन है सॉल्यूशन के साथ। तो इस किताब का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आज ही आप मंगा सकते हैं इसे। अब मेरा आज का सवाल है आपसे, कांग्रेस का जो कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था, ठीक है, इसमें स्वराज की मांग करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? बताइए जरा कमेंट बॉक्स में लिखकर। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से जीएसजीके का फाउंडेशन बैच आप मेरा परचेज कर सकते हैं किसी भी वनडे एग्जाम के लिए। ये वो बैच है। अपार्ट फ्रॉम दिस, केवल हिस्ट्री, केवल पॉलिटी, ओनली ज्योग्राफी, इस तरीके के ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं जो कि आप परचेज कर सकते हैं एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से। आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।